Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के कंप्लीट पेपर की। ये, अ, commerce स्टूडेंट के लिए होगा और इसमें आपको वो सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, यानी कि आपको एक कंप्लीट पेपर मिलेगा। आप इसको सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और ये भी एनालाइज कीजिए कि आपके कितने क्वेश्चंस ठीक जाते हैं। आप इसको एग्जाम की तरह लीजिएगा, तो कोई भी चीटिंग मत करिएगा और बिल्कुल सीरियस होकर इस पेपर को दीजिएगा, तभी आपको आइडिया लग पाएगा कि आपकी कितनी तैयारी है। तो I hope आपको ये पेपर पसंद आएगा। पेपर को लास्ट तक सॉल्व कीजिएगा और लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, इसको लाइक भी कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं।
के दौरान सभी प्रकार के प्रचार रोक दिए जाते हैं। कितने घंटे पहले या, या क्या टाइम पीरियड होता है? तो वो है वास्तविक मतदान के 48 घंटे पहले। नेक्स्ट है, विधान परिषद के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं? तो ये निर्वाचित किए जाते हैं छह वर्षों के लिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी की अनुपस्थिति में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था अरुण आसफ अली ने। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो सोलर कुकर के अंदर जो दर्पण प्रयुक्त होता है वो होता है अवतल दर्पण। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या है? तो इनका मूल नाम था Narendra Nath Dutt. Option A right है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारत में ऐच्छिक चकबंदी की व्यवस्था सर्वप्रथम किस राज्य में लागू की गई? तो ये लागू की गई थी पंजाब में। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, 1818 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा का स्थापना की? तो इस सभा की स्थापना की राम मोहन राय ने। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारतीय संविधान द्वारा अवशिष्ट अधिकार किसे प्रदान किए गए हैं? तो ये अधिकार दिए गए हैं संघ को। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बक्सर युद्ध के बाद बंगाल और बिहार में द्वैत शासन कब लागू किया गया था? तो लागू किया गया था 1765 ईस्वी में। नेक्स्ट है, भारत में हाईटेक सिटी की स्थापना किस शहर में की गई? तो ये की गई थी हैदराबाद में। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा का स्वागत करने वाले भारतीय शासक कौन था? तो वो थे जमोरिन। ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट है, विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन आश्रयणी बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है भागलपुर में। ऑप्शन बी राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 मार्च को किस रूप में मनाया जाता है? तो 8 मार्च मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में, ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वृद्ध गंगा के नाम से कौन सी नदी प्रसिद्ध है? तो ये है गोदावरी, ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट है, चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1927 ईस्वी के साइमन कमीशन का कांग्रेस ने बहिष्कार किया था क्योंकि, अब कांग्रेस थी उन्होंने इसका बहिष्कार किया था क्योंकि अगर हम बात करें तो वो था कि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका बहिष्कार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे बताना है एड्स का पूर्ण नाम क्या है? तो एड्स का पूर्ण नाम है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, यानी कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, स्वांगलार कहाँ की जनजाति है? तो ये है पंजाब की, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो इसकी मुद्रा है टका। नेक्स्ट है, विक्रेता बाजार ऐसी स्थिति बताता है जहां पर मांग पूर्ति अधिक से होती है, तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने 21 फरवरी को किसके संघर्ष एवं बलिदान के सम्मान में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस घोषित किया है? तो ये किया है बांग्लादेशियों के संघर्ष और बलिदान के सम्मान में, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में राजकीय धर्म इस्लाम समाप्त किया गया था? तो ये समाप्त किया गया था अकबर के द्वारा, तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो इसका राइट आंसर है डी सिक्किम। फ्रेंड्स 2011 की जो गणना जनगणना है वो आप पूरी तरह से पढ़ लीजिए। ट्वेंटी डे सीरीज आप देखेंगे तो ट्वेंटी डे सीरीज में वहां पर आपको जनगणना से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे। जनगणना से रिलेटेड एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपने देखा होगा उसमें भी 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको जनगणना हमेशा याद रखनी है। ये 10 साल बाद होती है, तो अभी जो लास्ट की है 2011 की, इससे क्वेश्चंस बहुत बनेंगे, तो आपको इसको पढ़ना है। नेक्स्ट है, श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में 4 मठ स्थापित किए गए थे इनके द्वारा? तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, आदि शंकराचार्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेटर किसे कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ज्वालामुखी शीर्ष पर स्थित कीप आकार के गर्त को क्रेटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ पैसेज टू इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है ई एम फोस्टर ने, तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग मैग्नेनियम एक मिश्र धातु है। ये मैग्नीशियम और टिन की मिश्र धातु होती है, तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट है, Uttar Pradesh में जैन एवं बौद्ध दोनों धर्मों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। राइट आंसर है सी कौशाम्बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक का युद्ध किन पक्षों के बीच हुआ था? तो ये हुआ था अंग्रेजी और फ्रांसीसी के बीच। नेक्स्ट है, देवदास उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है, जनवरी को जन्म दिवस मनाया जाता है किसका? तो जनवरी में मनाया जाता है गुरु गोविंद सिंह का जन्मदिन। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? तो ये किया जाता है छह वर्ष के लिए, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध दांत का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कैंडी में, तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट है, मेहरौली लौ स्तंभ कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है नई दिल्ली में, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, संविधान के अंतर्गत निम्न में से कौन सा एक मौलिक अधिकार है? तो इसका राइट आंसर है ए, शिक्षा का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो इसके संस्थापक थे गोपाल, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक मांसपेशियों का बहुत पूछा जाता है हमारे शरीर में और एक हड्डियों का बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन। मांसपेशियां हैं छह सौ छप्पन, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो वो देता है राष्ट्रपति को, तो ए यहाँ पे राइट आंसर है। भारत की जनसंख्या वृद्धि में योगदान देने वाला प्रमुख कारक कौन सा था? तो वो थे निम्न मृत्यु दर, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन ने मूल अधिकारों के ऊपर नीति निर्देशक सिद्धांत का आधिपत्य दिया? तो वो दिया था बाईसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन में, तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, एलोरा स्थित गुफाएं एवं शैलकृत मंदिर किससे संबंधित हैं? तो ये इनमें से किसी से भी संबंधित नहीं है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वन आधारित उद्योग नहीं है? तो राइट आंसर है ए, सीमेंट उद्योग। नेक्स्ट है, कोंकण रेल मार्ग की कुल दूरी कितनी है? तो राइट आंसर है बी, 760 किलोमीटर। नेक्स्ट है, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? फ्रेंड्स, आविष्कार से भी बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट आविष्कार से हैं वो जरूर पढ़ने हैं। तो इसको किया था कॉकरेल ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1761 ईस्वी में। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, अवसादी चट्टान का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ पर हमें दे रखा है पंचायती राज विषय है। पंचायती राज जो है वो किसका विषय है? समवर्ती सूची, केंद्र की सूची, राज्य की सूची या फिर विशेषाधिकार? तो इसका राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, राज्य की सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भोपाल त्रासदी के दौरान कौन सी गैस निकली थी? तो ये राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी, मिथाइल आइसोथायोसाइनेट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, भोपाल त्रासदी में कौन सी गैस निकली थी। नेक्स्ट है, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस शासक के ने प्रारंभ किया था? तो इसका राइट आंसर है डी, मोहम्मद बिन तुगलक ने।
स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। फ्रेंड्स, इसमें हमें चार विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से शुद्ध वर्तनी का हमें चयन करना है। अहिल्या, अहिल्या, अहिल्या या फिर अहिल्या। तो फ्रेंड्स, इसमें अगर हम शुद्ध वर्तनी की बात करें तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, जो कि है अहिल्या। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए, वक्रता, वक्रता, वक्रतिता या फिर वक्रतता दिया हुआ है, तो इसमें जो राइट वे है लिखने का वो है ऑप्शन नंबर ए, वक्रता। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में विलास किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो फ्रेंड्स लास्ट में देखिए विलास, आस की आवाज आ रही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, उपयुक्त पर्यायवाची शब्दों में हमें यहाँ पे बताना है किनारे का क्या पर्यायवाची शब्द होगा। तो फ्रेंड्स किनारे में यहाँ देखें तो इसका पर्यायवाची शब्द है तीर, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे दिया हुआ है हमारा वृक्ष। तो देखिए फ्रेंड्स वृक्ष में जो पर्यायवाची शब्द यूज हुआ है वो है बिटप, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट आते हैं बादल। तो फ्रेंड्स बादल में यहाँ जो पर्यायवाची शब्द है वो है इसका मेघ, मेघ माने बादल। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे हमसे पूछा गया है ऐसा निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि नहीं है? नरेंद्र, परमेश्वर, परोपकार या फिर विद्यार्थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर है विद्यार्थी। विद्यार्थी में गुण संधि नहीं है, यहाँ पर इसमें दीर्घ संधि है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर है। अब नेक्स्ट बताना है इनमें से विलोम शब्द का, ऋतु का विलोम शब्द क्या होता है। तो फ्रेंड्स बात करें ऋतु के विलोम शब्द की तो वो यहाँ पे अनऋतु हो जाएगा, लेकिन इसको लिखने का तरीका ये होता है अनऋतु, ठीक है, ऊ की मात्रा आएगी ता में, अनऋतु। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है आदि। तो ये भी बहुत सिंपल है, हम सबको पता है आदि का विलोम शब्द होता है अंत। फिर आता है आवाहन, आवाहन का विलोम शब्द होता है यहाँ पे फ्रेंड्स विसर्जन, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, अब यहाँ पर है जो आकाश में विचरण करता हो, ठीक है, आशा आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द क्या होगा? रजनीचर, निशाचर, खच्चर या खेचर। तो फ्रेंड्स इसको बोला जाता है खेचर। नेक्स्ट है, गुण शब्द का विलोम क्या होगा? तो गुण का क्या होता है? दोष, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर हमें बताया हुआ है उस शब्द का चयन कीजिए जिससे इन वाक्यांशों के स्थान पर रख देने से उस संपूर्ण वाक्यांशों का अर्थ प्रकट हो जाए, जैसे कि वह जमीन जिसमें कुछ भी पैदा ना हो वो क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स वो कहलाती है ऊसर। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, बनावटी रूप को क्या बोलते हैं? अकृत्रिम, कृत्रिम, प्राकृतिक या फिर प्रत्यंच। तो उसको बोलते हैं कृत्रिम। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जो सब पसीने से उत्पन्न हो उसे क्या कहा जाता है? स्वयंभू, जरायु, स्वदेशज या फिर निर्मूल। तो इसको कहा जाता है स्वदेशज। नेक्स्ट है, चट्टान निम्न शब्द किस लिंग से संबंधित है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या इनमें से कोई नहीं। तो चट्टान है स्त्रीलिंग से संबंधित। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पर हमें संधि विच्छेद बताना है। षण्मार्ग का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, षट प्लस मार्ग। नेक्स्ट है मनोरथ। तो फ्रेंड्स मनोरथ का संधि विच्छेद होगा मनाह धन रथ। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं हरीश। हरीश का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पे हरीश का संधि विच्छेद होगा हरि प्लस ईश। नेक्स्ट है उज्जैनी में कौन सा उपसर्ग है? उप, अप, अपि या उत। तो यहाँ पे इसका right answer option number D उत। सही विकल्प का चयन कीजिए। नीलकमल, तो नीलकमल में कौन सा यहाँ पे ये प्रयुक्त हुआ है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें इसके राइट आंसर की तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट है, इसमें कर्मधारय है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं चतुर्युग। अब इसमें कौन सा समास है? तो इसमें बात करें तो इसमें द्विगु समास है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अंक की बात की जा रही है, जहाँ पे अंकों की बात की जाती है वहाँ द्विगु समास होता है। नेक्स्ट है जवाहर किस भाषा का मूल शब्द है? तो फ्रेंड्स इसकी राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है प्रयत्न के आधार पर रा व्यंजन की किस कोटि में आता है? प्रकंपित, संघर्षित, स्पर्श या अर्धस्वर। तो रा आता है प्रकंपित में, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है जो विज्ञान जानता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसका होगा वैज्ञानिक। तो option A again right answer है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? गांधी जी नित्य चरखा काटते थे, गांधी जी नित्य चरखा चलाते थे, गांधी जी नित्य चरखे को चलाते थे या फिर गांधी जी नित्य चरखे को काटने के लिए चलाते थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका right answer option number B, Gandhi ji नित्य चरखा चलाते थे। नेक्स्ट है सभा की कार्यवाही शुरू होने जा रही है, सभा की कार्यवाही शुरू करने जा रही है, सभा की कार्यवाही शुरू होने की प्रतीक्षा है या फिर सभा की कार्यवाही शुरू होने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम राइट की बात करें तो डी राइट है, सभा की कार्यवाही शुरू होने वाली है।
नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमें रिक्त स्थान दे रखे हैं, हमें सही विकल्प बताना है। अर्धमूर्छित रोगी रात भर करता रहा, क्या करता रहा? तो फ्रेंड्स अगर हम किसी रोगी की बात करते हैं तो रात भर प्रलाप करता रहता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, ना मैं किसी की उपेक्षा करता हूँ ना किसी की डैश, तो इसमें क्या आएगा? तो आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए उपेक्षा का जो विलोम शब्द है वो क्या होगा। तो उपेक्षा का क्या होता है? अपेक्षा। तो यहाँ पे हो जाएगा ना मैं किसी की उपेक्षा करता हूँ ना ही किसी प्रकार की अपेक्षा, तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिसकी डैश होती है उसका विनाश निश्चित है, क्या? व्युत्पत्ति, निष्पत्ति, उत्पत्ति या फिर संपत्ति। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात की जा रही है तो विनाश के हम विलोम की देख लेते हैं, तो उत्पत्ति होता है, तो राइट आंसर है उत्पत्ति, जिसकी उत्पत्ति होती है उसका विनाश निश्चित है। नेक्स्ट है, अब हमें मुहावरे दिए हों उनका अर्थ बताना है। आगे कुआ पीछे खाई का क्या मतलब है? तो फ्रेंड्स आगे कुआ पीछे खाई का मतलब होता है दोनों ओर मुसीबत होना, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, उल्टे बांस बरेली को, इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है विपरीत काम करना, तो ऑप्शन ए यहाँ पे अगेन राइट आंसर है। नेक्स्ट है, घाट घाट का पानी पीना, इसका क्या मतलब होता है? बेकार होना, विद्वान होना, अनुभवी होना या फिर घर घर स्नान करना। तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, वो है अनुभवी होना, यानी कि हर तरह का उसको अ, अनुभव होना, हर तरह की, हर फील्ड में उसका अनुभव होना। नेक्स्ट है, पंचरत्न का समास विग्रह क्या होगा? पांच रत्नों का समूह, पांच रत्नों का संग्रह, पांच रत्न समूह या फिर पांच रत्न जा रहा जा है। तो फ्रेंड यहाँ पर बात करें तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, पांच रत्नों का समूह। नेक्स्ट है, जो यश से युक्त हो उसके लिए क्या है? यशस्वी, यशोदा, यशोमती या फिर यशी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यशस्वी। नेक्स्ट है, तैरने की इच्छा को कहते हैं तरणिच्छा, तितीर्षा, संतर्पेच्छा या फिर जलावतरणेच्छा। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन यहाँ पे राइट है हमारा बी, तितीर्षा। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमें लोकोक्तियों के अर्थ बताने हैं। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, तो इसका क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर होगा इसका यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, बड़ों के साथ छोटे लोगों की बराबरी नहीं हो सकती। ठीक है। नेक्स्ट है, थोथा चना बाजे घना, यानी कि इसका क्या मतलब होगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है डी, अल्पज्ञ व्यक्ति अधिक बोलता है। ठीक है। नेक्स्ट है, आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कि दोहरा लाभ, ठगी करना, नकली वस्तु देना या मनमानी करना। तो आम के आम गुठलियों के दाम का मतलब यहाँ पर होता है दोहरा लाभ होना, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है।
नेक्स्ट बात करते हैं, अकाल और उसके बाद कविता किस कवि की रचना है? नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर मुक्तिबोध। तो इसका right answer option number A जो कि है नागार्जुन। नेक्स्ट है, अभिशंसा में कौन सा उपसर्ग है? अपि, अभि, अव या फिर अनु। तो इसका right answer option number B, इसमें अभि उपसर्ग है। नेक्स्ट आते हैं, महात्मा शब्द में प्रयुक्त समास कौन सा है? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है बी, इसमें है कर्मधारय समास। नेक्स्ट आते हैं, हंसना क्रिया क्या है? सकर्मक, अकर्मक, प्रेरणार्थक या फिर संयुक्त। तो इसका राइट आंसर है सी, प्रेरणार्थक। नेक्स्ट आते हैं, रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू जी दे दे कर जवानी। इन पंक्तियों में कौन सा रस सृजित होता है? वीर, बीभत्स रस, रौद्र रस या फिर श्रृंगार रस। तो इसमें इसका right answer option number A, वीर रस। नेक्स्ट आते हैं, हिमालय से गंगा निकलती है, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक विभक्ति क्या है? करण, अपादान, संबंध या अधिकरण। तो फ्रेंड्स का right answer option number B, अपादान कारक। नेक्स्ट है, मोहन ने कहा कि वह यहाँ नहीं, वह नहीं आएगा, इस वाक्य में मोहन ने कहा क्या है? उपवाक्य, सरल वाक्य, तैंतीस या फिर संयुक्त वाक्य। तो इसमें इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये एक तरह का उपवाक्य है। ठीक है, मोहन ने कहा कि। नेक्स्ट आते हैं, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों का भेद निम्न में से कौन है? तत्सम, तद्भव, देशज या फिर योग रूढ़। तो फ्रेंड्स उत्पत्ति की दृष्टि से बात करें यहाँ पर तो इसका right answer option number D, ये एक तरह का योग रूढ़ है। ठीक है, नेक्स्ट है, तुलनात्मक विशेषण की हिंदी में कितनी अवस्थाएं होती हैं? दो, तीन, चार या केवल एक। तो इसकी होती हैं तीन, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, ये एक तरह का सरल वाक्य है। नेक्स्ट है, स्वर कितने होते हैं? पाँच, सात, नौ या दस। तो यहाँ पर हम बात करें तो ये होते हैं दस, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अगर हम बात करें, जैसे कि मैंने अपनी और भी वीडियोस में बताया था, आपने हमारी ट्वेंटी डे सीरीज वीडियो भी देखी होगी, तो वहाँ भी हमने ये बात की थी स्वरों की। तो फ्रेंड्स अगर देखिए यहाँ पर वैसे तो स्वर हमारे टोटल ग्यारह होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में दे रखा है पाँच, सात, नौ, दस, तो आप दस पर ही टिक कीजिएगा। वैसे ग्यारह होते हैं स्वर। ह्रस्व और दीर्घ में ह्रस्व हमारे तीन होते हैं, आ, ई, उ, और दीर्घ जो होते हैं वो होते हैं हमारी आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, छोटी ए, बड़ी ए, छोटा ऊ, बड़ा ऊ और री। ठीक है, तो ये ग्यारह होते हैं, लेकिन ऑप्शन में दस हैं तो आप दस ही टिक कीजिएगा, और अगर ग्यारह आते हैं तो ग्यारह टिक कीजिएगा।
फाइव से फोर का मल्टीप्लाई करेंगे एंड थ्री से वन का, तो फाइव फोर से कितना होता है ट्वेंटी आ गया, और थ्री से वन का मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया थ्री, इसको ऐड कर दिया ट्वेंटी थ्री। सेवन से सिक्स का मल्टीप्लाई कीजिए, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो कितना हो गया फिफ्टी फोर। देखिए वहीं ट्वेंटी टू हो गया। अब देखिए नाइन में किसका मल्टीप्लाई करें कि फोर्टी आए, तो आप ऐसे करिए फोर्टी में ट्वेंटी टू को माइनस करिए, कितना निकल कर आया ये हमारा एटीन। अब नाइन के टेबल में एटीन कितनी बार आता है टू टाइम, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन टू हमारा वो सॉरी सी राइट आंसर होगा, क्योंकि अगर हम सी पे क्लिक करेंगे तब यहाँ पे हमारा आंसर जो है वो हमारा सही निकल कर आएगा। तो यहाँ पे हम टू लिखेंगे, नाइन से टू का मल्टीप्लाई करेंगे एटीन निकल कर आया। अब एटीन और यहाँ पे ट्वेंटी टू ऐड करेंगे तो फोर्टी हो जाएगा हमारा। तो ये था हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे C right answer. I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं forty two, eighteen, thirteen, sixteen, thirty two, forty and thirty six, eighteen and twenty seven. अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या चीज़ कॉमन है, सिक्स के टेबल की बात करें तो सिक्स के टेबल में फोर्टी टू भी आता है, एटीन भी आता है एंड थर्टी भी आता है, ठीक है। उसी तरह से एटीन की बात करें तो सिक्सटीन, थर्टी टू एंड फोर्टी ये आता है। अब यहाँ पर हम बात करें thirty six, eighteen and twenty seven में ऐसी कौन सी संख्या लेकर आए जो इससे पूर्णतः विभाजित हो। तो देखिए फ्रेंड्स नाइन में यहाँ पर अगर हम देखें तो अठारह, छत्तीस एंड सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, नाइन भी आता है हमारा, ठीक है। तो नाइन से ही कट जाएगा। एक बार एटीन से देख लेते हैं, तो फ्रेंड्स एटीन से ये नहीं कटेगा, ठीक है। ट्वेल्व से देखें तो ट्वेल्व से ये नहीं कटेगा, सिक्स से देखें तो सिक्स से भी नहीं कटेगा। तो यहाँ से थर्ड नाइन एक ऐसा नंबर है जिससे ये thirty six, eighteen and twenty seven ये तीनों कट जाएंगे, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पर देखिए ये हमें वैल्यू दे रखी है seven, nine, ninety eight and one forty, ये किस तरह से आया। तो देखिए फ्रेंड्स सेवन सेवन से कितना होता है फोर्टी नाइन। अब फोर्टी नाइन में टू का मल्टीप्लाई यानी कि सेवन, ये जो सेवन है इसमें सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी नाइन आया, इस फोर्टी नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे टू का तो नाइन्टी एट आया। अब इस नाइन्टी एट में हम क्या करें, आ, ये जो नाइन्टी एट है इसमें आप ये जो फोर्टी नाइन आया है और ये जो सेवन है, फोर्टी नाइन माइनस सेवन कर लीजिए, कितना हो गया ये हमारा फोर्टी नाइन में अगर हमने सेवन माइनस किया तो ये हमारा हो गया फोर्टी टू। अब फोर्टी टू में नाइन्टी एट प्लस फोर्टी टू इसको ऐड कर दीजिए तो ये हमारा कितना निकल कर आएगा, ये हो जाएगा हमारा वन फोर्टी, ठीक है, ये हमारा वन फोर्टी हो जाएगा। तो आई होप ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा।
ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। अब उसी तरह से ये देखिए सेकंड वाली 21 में आप 22 का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया 441। अब इस 441 में 2 का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 882। अब उसी 882 में ऐड करेंगे 441 माइनस 21, तो ये कितना हो जाएगा 882 प्लस 441 में अगर 21 माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 420। तो ये कितना निकल कर आएगा 1302। तो देखिए ये भी हमारा सही है। अब उसी तरह से अब हम ये थर्ड निकालते हैं। ये 15 है, 15 में क्या करेंगे, 15 का ही मल्टीप्लाई कितना आ गया 225। अब इस 225 में मल्टीप्लाई करेंगे 2 का तो ये कितना निकल कर आएगा हमारा 450। अब इस 450 में प्लस करेंगे हम यहाँ पे 225 माइनस कितना करेंगे इस वाले 15 को, तो ये कितना आ गया 450 आ, में अगर हम इसको माइनस प्लस करें ये कितना निकल कर आया हमारा 1210। तो देखिए फ्रेंड्स ये कितना निकल कर आया 660। ठीक है, तो देखिए 660 ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। थोड़ा बड़ा कॉन्सेप्ट है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस में थोड़े इसी तरह घुमा फिरा के कॉन्सेप्ट दिए होते हैं, तो आ, मैं आ, कहूँगी आपसे कि इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो आप लास्ट में ही करें क्योंकि इसमें बहुत टाइम जाएगा और फिर भी आपको एक मार्क ही मिलेगा। तो कोशिश करिए इस तरह के क्वेश्चंस को आप बाद में करें क्योंकि इसमें बहुत टाइम जाने वाला है आपका, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट समझने में ही टाइम लग जाएगा कि इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट है। ठीक है, जेड ट्वेंटी सिक्स आपको याद होनी चाहिए। ए टू जेड में ए वन ए पर आता है, बी टू पर आता है, सी थ्री पर आता है, तो इस तरह ट्वेंटी सिक्स तक क्या क्या आएगा। ठीक है, तो ये हमको लास्ट में पता है ट्वेंटी सिक्स होते हैं अल्फाबेट, इसलिए जेड पे ट्वेंटी सिक्स हो गया। नेट हमारा थर्टी नाइन है और एन यू टी किससे होगा, तो देखिए नेट थर्टी नाइन किस तरह से आया। एन हमारे कितने नंबर पर आता है, फोर्टीन पर, एन फोर्टीन पर आता है। उसके ई हमारा किस पर आता है, ई आता है हमारा फाइव पर, और उसके बाद टी हमारा किस पर आता है, ट्वेंटी पर। अब देखिए फ्रेंड्स इसको ऐड कर लीजिए तो ये कितना हो गया थर्टी नाइन। तो उस हिसाब से एन यू टी निकालना है, तो ये हो गया फोर्टीन प्लस यू हमारा कितने नंबर पर आता है, यू आता है हमारा ट्वेंटी वन पर, और टी हमारा कितने पर आता है, ट्वेंटी पर। तो अब इन तीनों को ऐड कर लीजिए, ये कितना हो गया दो पाँच पाँच, ये हो गया फिफ्टी फाइव। तो देखिए ऑप्शन सी राइट आंसर है फिफ्टी फाइव। नेक्स्ट आते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें लिखा हुआ है कॉन्शियसली, इसको इस कोड में लिखा गया है सॉइल को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार यहाँ देख लीजिए, C D E O O L M N O P. देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, डायरेक्ट हमें ये देखना होगा। एस, एस से क्या बना है, एस यहाँ पर है फोर्थ नंबर पर, तो देखिए एस से एन आ गया, ठीक है। ओ यहाँ पर है ई, यानी कि ई आ गया। आई है यस, एस सी आई, यानी कि यहाँ पर ई से हमारा क्या बनेगा, सी ओ एन एक दो जे, एल से हमारा क्या दिया हुआ है के, तो देखिए हमारा एन ई जे के होना चाहिए, N E J K, yes option B यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है। आई होप ये क्लियर हुआ होगा, एन ई जे के, यानी कि जो वर्ड यहाँ पे दे रखा है सेम उसी के नंबर पे देखना है कि यहाँ पे कौन सा इन्होंने नंबर दे रखा है, वही हमें उठा लेना है अपनी इस स्पेलिंग के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पे हमें क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन सा शब्द दिए गए शब्दों के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता, उपरोक्त शब्द के हर एक अक्षर का एक ही बार प्रयोग हो। एफिशिएंट, तो देखिए फ्रेंड्स एफिशिएंट में यहाँ पे ए दे रखा है, ए तो यहाँ है ही नहीं, तो ये तो कट गया। फिर भी एक बार मैच कर लेते हैं, ये बन सकता है, ये भी बन सकता है एंड ये भी बन सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है, ये हमारा नहीं बन सकता। नेक्स्ट है नेसेसरी। नेसेसरी में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आई गिवन नहीं है तो नाइस नहीं बन सकता, ऐसे भी बन सकता है, रेस बन सकता है, इजी बन सकता है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है, ये हमारा नहीं बनेगा। नेक्स्ट है अमित पूर्व की दिशा में पाँच किलोमीटर गया, तो आप सबको पता है कि पूर्व दिशा क्या होती है, वो पूर्व की दिशा में सॉरी पंद्रह किलोमीटर गया है, यहाँ है पंद्रह किलोमीटर गया, ठीक है। तब वह मुड़कर बाएं किलोमीटर चला गया। अब यहाँ पर वो मुड़कर कितने किलोमीटर गया है, बाएं किलोमीटर गया है, ठीक है। अब वह बाएं किलोमीटर गया, अब उसके बाद उसने क्या किया, फिर वह बाएं मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चला, फिर से वो बाएं मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चला। तो अमित प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, तो देखिए पाँच किलोमीटर की दूरी पर ही होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर है, पाँच किलोमीटर। आई होप ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट है एक चूहा पूर्व की ओर दौड़ता है। अब एक चूहा क्या है, इस यहाँ पे मानते हैं पूर्व की ओर दौड़ा।
ठीक है, बीस माना, बीस दौड़ा और दाएं मुड़कर दस दौड़ा, दाएं मुड़ के कितना दौड़ा, दस, ये दाएं हो गया। फिर दाएं मुड़कर नौ दौड़ा, अब दाएं मुड़कर कितना दौड़ा, नौ, और फिर बाएं मुड़कर पांच दौड़ा, अब बाएं मुड़कर कितना दौड़ा, पांच, और फिर बाएं मुड़कर बारह दौड़ा, ये नौ था, दस ग्यारह बारह, ये बारह दौड़ा। अब अंत में वह बाएं मुड़कर छह दौड़ा, तो यानी कि पांच से थोड़ा सा ऊपर छह दौड़ा। अब क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन, अब चूहे के सामने कौन सी दिशा है, तो यहाँ पे दिशा बतानी है, तो उसके सामने कौन सी दिशा है, तो चूहे के सामने उत्तर दिशा है। तो देखिए ऑप्शन बी राइट आंसर है, ठीक है। ये इसका फेस इस तरफ है, इस तरफ, इस तरफ क्या होता है हमारा नॉर्थ यानी कि उत्तर, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच लड़के एक पंक्ति में बैठे हुए हैं। अब पांच लड़के हैं, एक पंक्ति बना लेते हैं, ठीक है। एक बी के दाईं है, अब ए जो है बी को हम सेंटर में बिठाते हैं, हो सकता है साइड भी हो लेकिन हम सेंटर में बिठाते हैं। अब ए कौन है, बी के दाएं हैं, यानी कि ए को यहाँ बिठा दिया। ई बी के बाएं हैं, ई को यहाँ बिठा दिया। अब हो सकता है ई यहाँ भी हो, ठीक है, बाएं है लेकिन ये नहीं बताया कि बिल्कुल बाएं हैं, ठीक है, परंतु सी के दाएं हैं, सी के दाएं हैं तो यानी कि सी यहाँ होगा। यदि ए डी के बाएं हैं तो बीच में कौन बैठा है, ठीक है, अगर ए कौन है, डी के बाएं हैं, तो डी यहाँ पर आ गया, तो बीच में कौन बैठा है, देखिए बीच में बी बैठा है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर होगा बी।
फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे यहाँ पूछा गया है, देखिए यहाँ पे हमें आ, ये सीरीज दी हुई है, हमें देखना है कि यहाँ पे कौन सा बन सकता है यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स एट में ट्वेल्व किस तरह से आएगा, एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन में माइनस फोर करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। उसी के अकॉर्डिंग अगर देखें तो ए सिक्स में हम मल्टीप्लाई किसका करेंगे, हम यहाँ पर सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे टू का, टू में अगर कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में अगर हम फोर माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना निकल कर आ जाएगा एट। तो देखिए एट यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट है, राइट आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं थर्टीन, नाइनटीन एंड ट्वेंटी वन। देखिए थर्टीन से नाइनटीन किस तरह से आया, अगर हम थर्टीन में नाइनटीन देखें तो इन दोनों का डिफरेंस हमें क्या बता रहा है, इन दोनों का डिफरेंस हमें बता रहा है सिक्स। ट्वेंटी वन में अगर हम सिक्स माइनस करेंगे तो क्या आना चाहिए हमारे यहाँ पे फाइव फिफ्टीन मिलना चाहिए, लेकिन फिफ्टीन हमें नहीं दे रखा है, यहाँ पे फोर्टीन दे रखा है, तो ये कॉन्सेप्ट नहीं होगा।
दूसरा कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। ए का वन का स्क्वायर किया, इस थर्टीन में वन है, वन का स्क्वायर किया वन, थ्री का स्क्वायर किया यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, नाइनटीन निकल कर आ गया। अब टू का स्क्वायर करेंगे, टू टू जा, टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, और यहाँ पर फिर बाद में वन है, वन का स्क्वायर करेंगे कितना हो गया वन, तो हो गया हमारा फोर्टी वन। आंसर है यस, ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है गरुड़ क्या करता है, झपट्टा मारता है, तो बतख क्या करती है। गरुड़ जो होता है वो गति करते समय तेजी से झपट्टा मारता है, यानी झटके से उड़ता है। उसी प्रकार बतख जो होती है वो अपनी चाल से चलती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। उतारती नहीं है, यहाँ पर तैरती नहीं है, फुदकती नहीं है, बतख बतख की तरह चलती है, तो ये सही राइट होगा इसका। नेक्स्ट है, अब देखिए यहाँ पे एप्पल में 15 दे रखा है तो ऑरेंज से क्या होगा। तो पहले ये देख लेते हैं एप्पल से 15 कैसे बना। तो देखिए ए जो है वो किस नंबर पर आता है, वन पर। आपको पूरा पता होना चाहिए वी कितने पर आता है, वी आता है 16 पर, P sorry again second P ये भी हमारा 16 पर, एल आता है हमारा 12 नंबर पर एंड ई आता है हमारा 5 नंबर पर। तो अगर हम इन सारे नंबर्स को ऐड कर लेंगे 1, 16, 16, 12 एंड 5, तो ये मिलाकर हो जाएंगे हमारे 50। तो देखिए ये 50 आ गया। उसी अकॉर्डिंग हम ऑरेंज देख लेते हैं। तो ऑरेंज में ओ हमारा आता है 15 नंबर पे, आर आता है 18 नंबर पे, एट आ, ए आता है 1 नंबर पे, एन आता है 14 नंबर पे, जी आता है हमारा 7 नंबर पे एंड ई आता है हमारा 5 नंबर पे। अब हम इन सबको ऐड करेंगे तो ये हमारा हो गया 0, ये हो गया 6, तो ये हो गया हमारा 60। तो देखिए ऑप्शन ए करेक्ट है, 60 इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आवास। आवास का मतलब यहाँ पे संबंध बताया गया है किराए से, यानी कि हम अगर किसी के आवास को उपयोग में लाते हैं तो वहां हमें किराया देना पड़ता है। उसी तरह जब हम यात्रा करते हैं तो हमें क्या देना पड़ेगा, यात्रा भाड़ा। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है अग्नि से धुआं। अग्नि जहाँ लगती है वहां धुआं निकलता है। बच्चे विद्यालय, बादल से वर्षा, चांद से आकाश और जूता से पॉलिश। तो देखिए यहाँ पर अग्नि से जिस तरह धुआं निकलता है उसी तरह से जब बादल होते हैं तो वहां बारिश होती है। बच्चे से विद्यालय कोई कॉन्सेप्ट नहीं निकल रहा, चांद से आकाश नहीं, चांद से अगर यहाँ पर रोशनी होता तो हम मान सकते थे, लेकिन कभी-कभी रोशनी भी नहीं निकलती। जूते से पॉलिश ये भी सेंस नहीं है, इसलिए ऑप्शन भी राइट होगा। नेक्स्ट है ग्रेनेड जो होती है हमारी वो और जो बंदूक है, दोनों ही हमारे क्या है, ये अस्त्र की तरह काम करते हैं। बहन भाई, माता पिता, आदमी औरत और शीर्ष और मस्तिष्क। तो देखिए उसी तरह से हमारे शीर्ष और मस्तिष्क जो है वो संवेदी अंग हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है, ये भी हमारी मदद करते हैं सोचने समझने में।
नेक्स्ट आते हैं टी एस एच। तो देखिए ऐसे लिख लेते हैं टी एस एच, इसका संबंध किससे बताया गया है? I R Q, I R और क्यू से। तो यहाँ पे देखिए आर से टी हम करेंगे माइनस टू पर, और अगर टी से जाएंगे तो माइनस टू होगा, आर से जाएंगे तो प्लस टू होगा। तो टी से आर पे गए माइनस टू, एस से हम क्यू पर जाएंगे माइनस टू और एच से जाएंगे तो प्लस वन। उसी तरह क्यू पी के लिख लेते हैं। क्यू से हम करेंगे माइनस टू तो कितना आएगा ओ, पी से हम करेंगे यहाँ पे माइनस टू तो कितना आएगा एन, और के से माइनस वो के से प्लस वन करेंगे तो हमारा कितना निकल कर आएगा एल। तो ये हो गया एल ओ एन। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से विषम और शब्द हमें देखने हैं। S P N L Z Z W और टी क्यू। तो देखिए एस से पी पर जब हम जाएंगे तो ये हमारा माइनस थ्री करना पड़ेगा, ठीक है, तब हम पी पर जाएंगे। एन से हम एल पर जाएंगे तो क्या हो गया माइनस टू, और जेड से हम जाएंगे डब्लू पर तो ये हो गया हमारा माइनस थ्री, और टी से क्यू पर जाएंगे तो हो गया माइनस थ्री। तो देखिए एन और एल वाला माइनस टू है, ये अलग है हमारा, इसलिए ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है मेजर, कर्नल, ब्रिगेडियर और एडमिरल। तो देखिए मेजर, कर्नल, ब्रिगेडियर ये सारे हमारे किससे रिलेटेड हैं? भारतीय थल सेना से रिलेटेड है। जबकि एडमिरल जो होता है वो हमारा नौसेना का शीर्ष रैंक वाला व्यक्ति होता है, हेड बोल सकते हैं एडमिरल, तो इसलिए एडमिरल डिफर है, इसलिए राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट है life insurance corporation, United India insurance company limited, national insurance company और नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड। तो यहाँ पर देखिए लाइफ इंश्योरेंस को छोड़कर बाकी सारी जो कंपनियां हैं वो सारी हमारी बीमा कंपनियां हैं, जबकि लाइफ इंश्योरेंस जो है वो लाइफ से रिलेटेड है, जबकि ये सारी हमारी मतलब हम ये बोल सकते हैं लाइफ से रिलेटेड नहीं है, वस्तुओं से रिलेटेड, जिसको हम बोलते हैं ना, एक होता है हमारा लाइफ इंश्योरेंस, एक होता है नॉन लाइफ इंश्योरेंस, तो ये हमारी इसी से रिलेटेड है। लेकिन एक और चीज याद रखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन सी और डी दोनों ही सेम है, तो एक क्वेश्चन ही गलत है, लेकिन आप इस तरह से फिर भी ये देख सकते हैं ये हमारी अलग है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, बाकी सारी हमारी लाइफ से रिलेटेड नहीं है, जबकि लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन हमारी लाइफ लाइफ से रिलेटेड है, तो ये डिफर हो गई। नेक्स्ट है रुकावट, रोग, बाधा और अड़चन। तो यहाँ पर रुकावट, बाधा और अड़चन ये सारी सेम है, किसी चीज को रोकने का बता रही हैं, जबकि रोग जो है वो हमारा यहाँ पर क्या होता है, कोई बीमारी को बता रहा है, जबकि रुकावट, बाधा, अड़चन किसी चीज को रोकने से संबंधित है, इसलिए डिफर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट है बिगाड़ना, इलाज, अंगभंग और विकृत करना। तो यहाँ पे डिफर है हमारा ऑप्शन नंबर बी इलाज, जबकि बिगाड़ना, अंगभंग और विकृत करना लगभग सबका मीनिंग एक निकल रहा है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है सुकरात, बीथोवन, मोजार्ट और वाच। तो यहाँ पर सुकरात जो है वो एक यूनानी दार्शनिक था। बीथोवन की बात करें तो ये एक जर्मनी का रचनाकार था और ये एक संगीतकार भी था। मोजार्ट की बात करें यहाँ पर अगर हम देखें तो ये एक जर्मनी का कंपोजर था, सॉरी ऑस्ट्रेलियन कंपोजर था मोजार्ट यहाँ पर, और बाच जो है यहाँ पे जर्मनी कंपोजर है। तो आप देखिए डिफर जो है वो है हमारा सुकरात, जबकि बीथोवन, मोजार्ट और वाच ये सारे हमारे कंपोजर थे, संगीत से रिलेटेड थे, जबकि सुकरात हमारा दार्शनिक था। नेक्स्ट है एक सौ बत्तीस पाँच, एक सौ पच्चीस आठ, एक सौ चौबीस सात, एक सौ बारह चार। तो ये किस तरह से है, तो देखिए यहाँ पर एक सौ बारह जो है ये हमारा चार लिखा हुआ है यहाँ पर। अगर हम इसको चार से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना निकल कर आएगा, अट्ठाईस। आठ को एक सौ पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो निकल कर आएगा फिफ्टीन पॉइंट सिक्सटी थ्री। और अगर एक सौ बत्तीस को पाँच से डिवाइड करेंगे हम यहाँ पर तो हमारा निकल कर आएगा ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर। और एक सौ चौबीस को सात से डिवाइड करेंगे तो निकल कर आएगा सेवनटीन पॉइंट सेवेंटी वन। तो देखिए डिफर क्या है हमारा, डिफर यहाँ पर है ऑप्शन डी, क्योंकि बाकी सारे के आंसर हमें पॉइंट्स में मिल रहे हैं, जबकि हमारा डी जो है वो बिल्कुल विभाज्य हो गया, ट्वेंटी एट आंसर है, इसलिए डिफर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट है six two four six, six two nine six, seven one three seven, seven two six seven, four three four four, four six eight four, four five two three five, five four six five. तो इसमें देखिए डिफर जो है six two four six, six two nine six, ये दोनों संख्या जो है बीच का अंतर सबसे कम है। आप इनके अंतर निकाल लीजिए, सबके अंतर, ठीक है, आपस में इनके अंतर निकाल लीजिए। पहली संख्या का अंतर यहाँ पे पचास है, दूसरी संख्या देखें तो इसका अंतर एक सौ तीस है, तीसरी संख्या का अंतर तीन सौ चालीस है और चौथी संख्या का अंतर हमारा दो सौ तीस है। तो देखिए सबसे कम अंतर हमारा फर्स्ट का है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों में से एक अनुक्रम दिया है जिनमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। ठीक है, तो देखिए यहाँ question Y X U T S O N M L. अब देखिए यहाँ पर वाई एक्स है, वाई से एक्स पर जाएंगे minus one, U T S again आप आपस में तो माइनस वन है जबकि दूसरे पे जाने के लिए माइनस थ्री है, फिर again minus one minus one minus one, फिर एस पे ऊपर जाने के लिए माइनस थ्री, फिर अगेन एन से ओ से एन पर जाने के लिए माइनस वन, एन से एम पे जाने के लिए माइनस वन और एल पे जाने के लिए माइनस वन। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अब हमें क्या लेकर आना है, ये हमारा माइनस फोर था। ठीक है, क्योंकि देखिए यू एक्स से जब हम यू पर जाएंगे तो माइनस थ्री करना पड़ेगा और एस से ओ पर जाएंगे तो माइनस फोर है। अब यहाँ पर एल दे रखा है तो एल से माइनस हमें क्या लेना पड़ेगा, एक बार थ्री आया, एक बार फोर आया, अब एक बार फाइव लेना है तो माइनस फाइव करेंगे एल से, तो एल से माइनस फाइव करेंगे तो हमारा निकल कर आएगा जी, और जी से माइनस वन करेंगे तो एफ, फिर आएगा ई, फिर आएगा डी और फिर आएगा सी। तो देखिए जी एफ ई डी सी ये निकल कर आएगा, लेकिन देखिए ऑप्शन यहाँ पर जो है बी, यहाँ पर हमें सी दे रखा है, ये जी होना चाहिए था, तो हो सकता है मिसप्रिंट हो या फिर अगर क्वेश्चन गलत है तो अगेन आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो ये होगा हमारा जी एफ ई डी और सी, तो ऑप्शन बी लगा लीजिए आप, इसको सी को जी कर लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट है D A E H E L I, फिर डैश है, फिर है टी एन। तो यहाँ पर देखिए डी ए, डी ए कैसे आया है, हम यहाँ हमारा हम आ, सबके फर्स्ट नंबर लेते हैं, डी से एच माइनस फोर, एच से एल माइनस फोर, अब एल से नेक्स्ट पर जाएंगे माइनस फोर तो क्या निकल कर आएगा पी। उसी तरह ए से ई पर जाएंगे माइनस फोर, सॉरी माइनस नहीं है प्लस है सब में, सॉरी माइनस नहीं है। ए से ई पर जाएंगे प्लस फोर, ई से आई पर जाएंगे प्लस फोर, आई से नेक्स्ट पर जाएंगे प्लस फोर करेंगे तो हो जाएगा जे, और जे से प्लस फोर करेंगे तो हो जाएगा एन। तो ये आएगा हमारा P J, option A right है। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर question B E I N T, तो B E I N T से हमारा क्या निकल कर आ रहा है, बी से प्लस करे कितने पर माइनस थ्री, ई से आई करा तो कितना हो गया माइनस फोर।
सॉरी सॉरी एक बार फिर से कर लेते हैं, B E I N T and dash. B से ई पर जाएंगे प्लस, प्लस थ्री, ई से आई पर जाएंगे प्लस फोर, आई से एन पर जाएंगे प्लस फाइव, एन से टी पर जाएंगे प्लस सिक्स एंड टी से नेक्स्ट जाएंगे प्लस सेवन पर। तो यहाँ पर देखिए यहाँ हमारा निकल कर आएगा ए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, 3 4 5 6 एंड 7, तो ऑप्शन ए राइट है।
Production will be maximum when, यानी कि जब टोटल प्रोडक्शन जो है वो मैक्सिमम कब होगा। ऑप्शंस हैं मार्जिनल प्रोडक्शन इज मैक्सिमम, यानी कि जो मार्जिनल प्रोडक्शन है वो हमारा मैक्सिमम होगा। सेकंड है एवरेज प्रोडक्शन मैक्सिमम, थर्ड है marginal production is zero and D option है हमारा average production is equal to marginal production, यानी कि जब एवरेज प्रोडक्शन और मार्जिनल प्रोडक्शन इक्वल होगा तब हमारा टोटल प्रोडक्शन मैक्सिमम होगा। तो बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर। राइट आंसर है मार्जिनल प्रोडक्शन इज जीरो, तब हमारा टोटल प्रोडक्शन मैक्सिमम जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन है which of the following concept is considered as a myth, यानी कि ऐसी कौन सी कॉन्सेप्ट है जो कि एक मिथ की तरह कंसिडर की जाती है। ओलिगोपॉली, परफेक्ट कंपटीशन, मोनोपोली या इम्परफेक्ट कंपटीशन। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है B perfect competition. Perfect competition consider की जाती है एक मिथ की तरह। इसमें बताया जाता है कि सब चीज़ बहुत फेवरेबल होंगे, जबकि प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है कि सब चीज़ आपके फेवर में हो, हर कंडीशन आपके अकॉर्डिंग चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a pricing method. तो प्राइसिंग मेथड क्या है? सीजनल, कॉस्ट प्लस, प्रमोशनल या नन ऑफ दिस। बताइए इसमें से जो कॉस्ट प्राइसिंग मेथड है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है बी कॉस्ट प्लस मेथड एक प्राइसिंग मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है demand has the following element, यानी डिमांड के अंदर कौन कौन से एलिमेंट होते हैं? क्वांटिटी, प्राइस, टाइम या ऑल ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है D all of these. Next question है national income may be determined through, यानी कि जो नेशनल इनकम है वो किसके थ्रू डिटरमाइन की जाएगी? Income approach, expenditure approach, productive approach या ऑल ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका डी ऑल ऑफ द अबव, जिसके अंदर इनकम, एक्सपेंडिचर एंड प्रोडक्टिव तीनों अप्रोच को कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है price discrimination policy helps in increasing profit in case of, यानी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी हमारे प्रॉफिट को इन, किस केस में इंक्रीज करती है प्रॉफिट? परफेक्ट कंपटीशन में, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, मोनोपोली में या ओलिगोपॉली में।
तो फ्रेंड्स बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर है सी, मोनोपोली में जो हमारी, अ, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी है वो हमारे प्रॉफिट को इंक्रीज करती है। क्योंकि फ्रेंड्स मोनोपोली में क्या होता है कि जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो मोनोपोली क्रिएट कर देती हैं। मोनोपोली इन द सेंस वो जो प्राइस रखती हैं, अ, मार्केट में उसी प्राइस पर उनका प्रोडक्ट बिक जाता है। क्योंकि मोनोपोली के अंदर सेलर एक होता है, बायर बहुत सारे होते हैं। तो अगर सेलर एक है तो बायर को अगर, उम, वो प्राइस ज़्यादा है किसी भी प्रोडक्ट का तब भी उसको वो प्रोडक्ट उसी से ही खरीदना होगा क्योंकि किसी और के पास वो अवेलेबल नहीं है। तो इस कंडीशन में जो प्रॉफिट जो होता है इंक्रीज करने में बहुत हेल्प मिलती है।
Tax authorities are grouped into two main wings, administrative and, तो आपको बतानी है टू मेन विंग्स हैं, तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव है, दूसरी कौन सी है, जुडिशियल है, मैनेजरियल है, एग्जीक्यूटिव या क्लरिकल है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है ए, जो कि है जुडिशियल। नेक्स्ट है what are the exemption, exemption limit in hostel expenditure allowance, यानी हॉस्टल एग्जेम्पशन, एक्सपेंडिचर अलाउंस में कितनी एग्जेम्पशन है, 200 पर मंथ, 300 पर मंथ, 400 पर मंथ या 500 पर मंथ। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है बी, जो कि है 300 पर मंथ। नेक्स्ट है income from a farm house is, यानी कि फार्म हाउस से जो इनकम हो रही है वो किस तरह की इनकम है, income from house property, income from business, agriculture income या फिर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, जो कि है एग्रीकल्चर इनकम। नेक्स्ट है income on which income tax is not charge are called, यानी ऐसी कौन सी इनकम है जिस पे इनकम टैक्स चार्ज नहीं किया जाता है। एग्जेम्पशनल इनकम कहलाती है, प्रिविलेज इनकम कहलाती है, एग्जेम्प्टेड इनकम कहलाती है, या नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका सी, जो कि है एग्जेम्प्टेड इनकम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है income accrued and received outside India is taxable in the hands of, यानी इनकम अगर कोई भी ऐसी इनकम है जो कि हमारे आउटसाइड इंडिया से हमें रिसीव हुई है या फिर एक्रू हुई है तो वो किसके हैंड से वो, अ, टैक्सेबल मानी जाएगी, non resident, resident and ordinary resident, resident and not ordinary या फिर नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है resident and not, uh, resident and ordinary resident. Next है past untaxed income brought to India is taxable in the hands of, यानी जो पास्ट की अनटैक्स्ड इनकम है अगर वो इंडिया में लाई गई है तो वो किसके हैंड में टैक्सेबल होगी, resident and not ordinary resident, resident and ordinary resident, non resident या नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है डी, जो कि है none of the above. Next है exempted incomes are defined under section 15, uh, of Income Tax Act, 18 of Income Tax Act, 10 of Income Tax Act and 20 of Income Tax Act. तो फ्रेंड्स अभी आपने एक क्वेश्चन किया है तो आई होप आपको इसका आंसर पता होगा। इसका राइट आंसर है सी, जो कि है 10 of the Income Tax Act.
नेक्स्ट है income absolutely exempt from tax are listed under. तो जो एब्सोल्युटली एग्जेम्प्ट होती हैं वो किसके अंदर लिस्ट है? सेक्शन 2, सेक्शन 10, सेक्शन 38 या सेक्शन 80 सी। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका बी, जो कि है सेक्शन 10। आज की हमारी इस वीडियो का फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन है स्कॉलरशिप ग्रांटेड, यानी स्कॉलरशिप किस तरह की ग्रांट है, फुल्ली एग्जेम्प्टेड है, फुल्ली टैक्सेबल है, पार्शली एग्जेम्प्टेड है या फिर नन ऑफ द अबव। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जो कि फुल्ली एग्जेम्प्टेड। तो receipt bill is a part of which of the following, यानी कि ये प्राप्त बिल है निम्न में से किसका भाग होता है, लेजर का, ट्रायल बैलेंस का, जर्नल का या फिर फाइनल अकाउंट का। तो फ्रेंड्स प्राप्य बिल जो होते हैं वो हमारे जर्नल का पार्ट होते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है why is government interested in accounting information, यानी कि जो गवर्नमेंट है वो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन में इंटरेस्टेड क्यों होती है, यानी उसमें रुचि क्यों लेती है। Government is aware of the business situation in the economy, यानी कि जो ग-, सरकार है वो व्यावसायिक स्थिति की जानकारी रखना चाहती है, जानकारी होती है उसको। Political parties are able to collect donations, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी का जो डोनेशंस है उसको कलेक्ट कर सकती हैं। For high taxation, high taxation के लिए, या फिर for tax assessment and defence policy determination, यानी कि कर निर्धारण या फिर रक्षा नीति निर्धारण हेतु। तो फ्रेंड्स सरकार लेखांकन इंफॉर्मेशन जो भी हमारे अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन होते हैं उनमें इंटरेस्ट इसलिए देती है क्योंकि उससे इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि कंट्री के अंदर जो बिजनेस है उनकी क्या सिचुएशंस हैं, जिसके अकॉर्डिंग वो पॉलिसी बनाने में उनको हेल्प मिलती है और साथ ही साथ उन्हें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ईजिली वो उसके लिए एक्शंस ले सकती हैं। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the amount withdrawal for purchase for personal use by the business owners, यानी कि अगर कोई भी व्यापारी अपने व्यापार से किसी भी तरह की राशि निकालता है तो उसको लिए हम कौन सा टर्म यूज करते हैं, द कमीशन, इंटरेस्ट, कैश या फिर विड्रॉल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन है, अगर हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स। लेकिन फ्रेंड्स ऑप्शन में हमारे ड्राइंग्स कहीं भी गिवन नहीं है, तो कमीशन तो ये बिल्कुल हो नहीं सकता, इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं होगा और कैश, कैश भी नहीं होगा। तो हम इसका राइट आंसर मानेंगे डी, विड्रॉल। कई बार फ्रेंड्स एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं और ये प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है, तो यहाँ पे विड्रॉल ऑप्शन में आया था तो आपको विड्रॉल ही टिक करना है, क्योंकि आप देख लीजिए, वैसे आप सबको पता होगा कि ये ड्राइंग ही है इसका आंसर, लेकिन कई बार ऐसे होते हैं कि वो किसी और टर्म में भी उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं, तो आपको वहाँ पे एलिमिनेशन मेथड से देखना है कि ये ऑप्शन नहीं हो सकते, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा।
तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट आते हैं how to assess general principles of accounting, यानी कि जो लेखांकन के सामान्य सिद्धांत हैं उसकी परख कैसे की जा सकती है। कॉस्ट के बेसिस पर, on the basis of simplicity, on the basis of utility या फिर on the basis of elasticity. तो फ्रेंड्स लेखांकन के सिद्धांत होते हैं उसका हम परख कर सकते हैं उसकी यूटिलिटी के बेसिस पे, यानी कि कोई भी जो हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसकी क्या यूटिलिटी है। तो ये प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग भी है कि हम यूटिलिटी के बेसिस पर उसके, उसको असेस कर सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, लेजर इज प्रिपेयर्ड, यानी कि खाता बही तैयार की जाती है। फ्रॉम परचेज बुक ओनली, यानी कि परचेज बुक से, सेल्स ओनली, सेल्स से, कैश ओनली, कैश से, from the books of account and journal, यानी कि जो प्रारंभिक लेखे की बहियां और जर्नल से हम पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स खाता बही हम तैयार कर सकते हैं from the books of accounts and journals, यानी कि जर्नल से या फिर हमारे जो हमारे अकाउंटिंग की बुक्स होती हैं उनसे हम अपने लेजर को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the process of capital formation depends, यानी कि जो कैपिटल फॉर्मेशन है उसकी प्रोसेसिंग किस पर डिपेंड करती है, नेशनल इनकम पे, at the expense, on foreign aid या फिर वी सेविंग। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें कैपिटल फॉर्मेशन की कि वो किस पे निर्भर करती है, तो फ्रेंड्स कैपिटल फॉर्मेशन हमारी निर्भर करती है सेविंग्स पे कि हम कितना सेव करके चल रहे हैं, क्योंकि सेव करेंगे तभी हमारी कैपिटल फॉर्मेट होगी, उसका फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, contains the word attainment. Attainment word जो है वो किसके लिए यूज किया गया है या फिर उसके अंदर क्या क्या सम्मिलित हैं। ओनली कॉमर्शियल क्रेडिटर्स, यानी कि केवल व्यापारिक लेनदार, ट्रेडर्स डेटर्स ओनली, यानी कि केवल व्यापारिक देनदार, commercial debtors and received bills, यानी कि व्यापारिक देनदार एवं प्राप्य बिल, या फिर trade creditors and bills receivable bill payable, यानी कि व्यापारिक लेनदार एवं देय बिल। तो फ्रेंड्स प्राप्य की हम बात करें तो इसमें सम्मिलित किए जाते हैं commercial debtors and receivable bills, क्योंकि फ्रेंड्स कोई भी देनदार होगा तो वो हमें पैसा देगा तो प्राप्य हमारे पास आएंगी, और अगर कोई बिल्स होगा रिसीव्ड जो हमने किया है तो उससे भी हमारी जो है अटेनमेंट होगा, यानी कि हमारे पास कुछ हम रिसीव करेंगे उनसे। तो ये दोनों ही चीजों को अटेनमेंट के अंदर इंक्लूड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following determines what to do, यानी कि इनमें से कौन हमें निर्धारित करेगा कि हमें क्या करना है, हमारी पॉलिसीज, हमारा व्यू डिजाइन, प्रोसीजर या फिर एक ऑब्जेक्ट। तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है ये हमें निर्धारण करेंगे हमारे ऑब्जेक्ट, क्योंकि ऑब्जेक्ट के बेसिस पे ही हमें एक आउटलाइन मिल जाएगी कि हमारे ये ऑब्जेक्ट है, अब हमें इस वे में चलना है, हमें इसको टारगेट करना है, इसको अचीव करना है। तो अगर हमें हमारे ऑब्जेक्ट क्लियर पता होंगे तो हमें सारी चीज़ें पता होंगी कि हमें क्या कैसे करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे B.Ed Entrance Exam के यहाँ पे प्रैक्टिस सेट की बात कर रहे हैं, उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या है कि हमें B.Ed Entrance Exam जो है वो क्लियर करना है। तो आपको पता है आपको क्लियर करना है, इसलिए आप ये वीडियो देखोगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि मेरा हमारा आपको पता ही नहीं है कि आपको कौन सा एग्जाम क्लियर करना है, तो आप इस वीडियो को नहीं देखोगे। तो क्या है, आपको आपका उद्देश्य पता है, उसके अकॉर्डिंग आप वो काम कर रहे हो, यानी उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The following is a personal account, यानी कि निम्न में से व्यक्तिगत खाता है। Building account, pay account, goods account या फिर कैपिटल अकाउंट। तो फ्रेंड्स अगर हम व्यक्तिगत खाते की बात करें तो व्यक्तिगत खाते में वो खाते आते हैं जो कि किसी व्यक्ति को रिप्रेजेंट करते हैं या फिर व्यक्ति द्वारा बनाए गए होते हैं या फिर व्यक्ति को रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन डी है कैपिटल अकाउंट, ये हमारा क्रिएट किया गया है और ये एक व्यक्ति को बता रहा है या एक संस्था को बता रहा है। तो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है प्रीपेड इनकम रिसीव्ड आर, यानी कि जो प्रीपेड इनकम है वो रिसीव्ड की गई है तो वो किस तरह की होती है? एक प्रॉपर्टी की तरह है, एक इनकम की तरह है, एक ऑब्लिगेशंस की तरह है या फिर नाइदर ऑफ the above, यानी कि इनमें से कोई नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर हम प्रीपेड इनकम की बात करते हैं तो ये एक ऑब्लिगेशन यानी कि एक दायित्व होती है हमारे लिए कि अब हमने इसको रिसीव कर लिया है एडवांस में, अब हमें इसके लिए ड्यूटी परफॉर्म करनी है। यानी कि कोई भी आपने इनकम रिसीव की है, आपने इनकम तो रिसीव कर ली लेकिन उसके बिहाफ पर आपने कोई काम अभी नहीं किया है, तो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपकी, आपको वो काम करना है। तो ये यहाँ पे ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cash account will not be affected by, जो कैश अकाउंट है वो हमारा किससे अफेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन है कैश पेमेंट टू, फ्रेंड्स यहाँ पे ये गलत टाइप हो गया है, आप यहाँ पे कर लीजिएगा कि जो हमने कैश पेमेंट करेंगे वो होगा हमारा क्रेडिटर को, ठीक है। तो cash payment to creditors, discount received, cash sale या फिर कैश फ्रॉम डेटर्स। तो फ्रेंड्स हमारा जो कैश होगा जो हमारा अफेक्टेड नहीं होगा वो होगा हमारा डिस्काउंट रिसीव से। हमने किसी भी तरह की डिस्काउंट रिसीव किया है तो उससे हमारे कैश को किसी भी तरह का कोई भी अफेक्ट नहीं होगा वो हमारा। जबकि अगर कोई लेनदार यहाँ पे पेमेंट कर रहा है तो उससे अफेक्ट होगा। अ, हमने लेनदारों को कोई पेमेंट किया है, नगद बिक्री या फिर देनदारों से कोई माल प्राप्त किया है, उससे हमारा अफेक्ट होगा, लेकिन हमारा डिस्काउंट से कोई अफेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारा बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है पेटेंट राइट्स। पेटेंट जो है वो अधिकार है कौन सा, रियल अकाउंट का या फिर पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल लेजर या फिर ऑल दीज. तो फ्रेंड्स जो हमारे पेटेंट होता है वो हमारा पार्ट होता है हमारे रियल अकाउंट का, यानी कि वास्तविक खाते का। तो यहाँ पे ऑप्शन वन हमारा करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है only personal accounts and real accounts are shown, यानी कि केवल personal accounts and real accounts show किए जाएंगे, तो कहाँ शो किए जाएंगे? इन द ट्रायल बैलेंस यानी कि तलपट में, इन फाइनल अकाउंट यानी कि आर्थिक चिट्ठे में, in profit and loss account या फिर ट्रेडिंग अकाउंट। तो फ्रेंड्स अगर हम पर्सनल एंड रियल अकाउंट की बात करें तो ये सारे हमारे शो किए जाते हैं फाइनल अकाउंट के अंदर, तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, every transaction has an effect, यानी कि प्रत्येक लेनदार लेन देन का प्रभाव पड़ता है, तो कितनी जगह पड़ता है? 3 साइड, 4 साइड, 2 साइड या फिर 5 साइड। तो फ्रेंड्स अगर हम लेनदारों की यहाँ पे बात करें, वो सॉरी किसी भी लेन देन की बात करें कि कहाँ कहाँ उनका फर्क पड़ता है, तो वो पड़ता है 2 साइड, वो credit side and debit side, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये बेसिक रूल है कि जितने भी ट्रांजेक्शन्स होंगे उनकी दो साइड होंगी, एक डेबिट साइड होगी, एक क्रेडिट साइड होगी। वन साइड ट्रांजेक्शन कोई भी नहीं होगा, ना ही वो वैलिड माना जाएगा। तो ट्रांजेक्शन्स, सभी ट्रांजेक्शन्स के दो साइड होंगे। नेक्स्ट है installation expenses of a new machine will be debited, यानी कि जो इंस्टॉलेशन किया गया है न्यू मशीन का वो डेबिट होगा। In cash account, cash account में, मशीन अकाउंट यानी मशीन खाते में, in profit and loss account या फिर इन एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंडिचर अकाउंट, यानी कि जो भी हमारा एस्टैब्लिशमेंट के टाइम पे जो एक्सपेंसेस हुए हैं उसमें स्थापना व्यय में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें कि कोई नई मशीन को हमने स्टैब्लिश किया है और उसका जो अमाउंट है वो कहाँ डेबिट किया जाएगा, तो फ्रेंड्स वो मशीन अकाउंट में किया जाएगा, क्योंकि उसका जो अमाउंट है स्टैब्लिशमेंट का उसको मशीन अकाउंट के अंदर ही इंक्लूड कर दिया जाता है मशीन के प्राइस के साथ। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है what is the purpose of the business, यानी कि बिजनेस का क्या उद्देश्य है। यूटिलिटी जनरेशन यानी कि उपयोगिता सृजन, मेकिंग अ प्रॉफिट लाभ कमाना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सामाजिक उत्तरदायित्व, या फिर fulfilment social responsibility while making profit, यानी कि लाभ कमाते हुए सामाजिक उत्तरदायित्व को पूरा करना, यानी कि आप प्रॉफिट तो अर्न कर रहे हो लेकिन साथ में आप सर्विस भी अच्छी दे रहे हो अपनी सोसाइटी को। तो फ्रेंड्स अगर हम बिजनेस के उद्देश्य की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा, डी हमारा करेक्ट है, क्योंकि फ्रेंड्स किसी भी यूटिलिटी क्रिएट करना ये उद्देश्य है, लेकिन हमने ये प्राइमरी उद्देश्य नहीं कह सकते, जबकि ऑप्शंस में हमारे प्राइमरी उद्देश्य भी दिए हुए हैं, तो ये नहीं होगा। मेकिंग प्रॉफिट, प्रॉफिट नहीं बनाना ये तो बिल्कुल भी हम नहीं कह सकते हो। और अगर हम सिर्फ सर्विस की बात करें तो वो भी नहीं है, क्योंकि हर पर्सन बिजनेस करता है प्रॉफिट अर्न करने के लिए। तो ना तो आप प्रॉफिट अर्न करें, ना ही आप पूरी तरह से आप सर्विस बेस्ड हों। आप ऐसा करें कि सर्विस भी अच्छी प्रोवाइड हो सके और आपको भी प्रॉफिट अर्न हो। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, जो कि सर्विस की भी बात करता है यहाँ पे।
सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की और साथ ही साथ प्रॉफिट बनाने की भी बात करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा डी करेक्ट होगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसको पूरा करने की। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।